हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं Digital Tyari के ऑनलाइन चैनल। हमारा टॉपिक है trigonometry, त्रिकोणमिति, जिसका पार्ट टू हम देख रहे हैं। पार्ट वन कंप्लीट कर चुके हैं। पार्ट टू में थोड़ा बेसिक देखते हैं पहले, मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यूज क्या होती है, फिर हम बात करते हैं क्वेश्चंस के बारे में। तो देखिएगा, स्टार्ट करते हैं इसको। देखिए, वैसे तो अगर डेरिवेशन से देखें तो काफी लंबा चौड़ी बात हो जाएगी कि कैसे मैक्सिमम और कैसे मिनिमम वैल्यू निकली है, लेकिन डेरिवेशन में ना जाकर कुछ आप एक तरह से थ्योरम्स है, प्रमेय है, उनको याद रख सकते हैं, जिससे कि क्वेश्चंस आसानी से सॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि वो पूरा डेरिवेशन हमारे कहीं भी किसी भी तरह से काम आने वाला नहीं है। तो देखिएगा, first a sine theta plus b cos theta, इसके लिए अगर मैं मैक्सिमम मतलब अधिकतम और मिनिमम मतलब न्यूनतम की बात करूं तो मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू क्या होगी इसके लिए, तो इसका जो मैक्सिमम वैल्यू होगा और जो मिनिमम वैल्यू होगा उसको हम लिख सकते हैं, मैक्सिमम होगा square root of a square plus b square और मिनिमम वैल्यू होगा square root of a square plus b square, लेकिन किसका, माइनस का। ठीक है, चलिए second, a sine square theta plus या माइनस कुछ भी हो, बी कॉस स्क्वायर थीटा, इसके लिए हम मैक्सिमम और मिनिमम की बात करें, अधिकतम और न्यूनतम की बात करें, तो इसके लिए मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू क्या होगी, तो मैक्सिमम वैल्यू होगी जो ए और बी में से बड़ा है वो, और मिनिमम वैल्यू होगी जो ए और बी में छोटा है वो। ठीक है, तो मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, ए कॉमा बी में जो बड़ा है वो इस पूरे का मैक्सिमम वैल्यू है, और minimum value a comma b में जो छोटा है वो इस पूरे का मिनिमम वैल्यू कहलाएगी। ठीक है, चलिए और देखते हैं आगे। थर्ड, तीसरा हम देखते हैं कि a sine square theta plus b cosec square theta, a tan square theta plus b cot square theta, a cos square theta plus b sec square theta. इन तीनों के लिए अगर हम बात करें मिनिमम की और मैक्सिमम की, तो इन तीनों में मैक्सिमम वैल्यू तो क्या होगी, इंफिनिटी, अनंत होगी, जो आपसे पूछी नहीं जाएगी कभी। मिनिमम वैल्यू जो कि होगी two root of a b. जैसा कि मैंने आपको कहा ये थ्योरम्स है, प्रमेय है, आपको याद रखनी है, इनका डेरिवेशन हम कर सकते हैं लेकिन काम कहीं नहीं आएगा, तो आप सीधा सीधा याद रख के इसका आंसर निकाल सकते हैं। और लास्ट जो हमें ध्यान रखना है वो देखिए, A sec square theta plus या minus B cosec square theta, अगर इसके लिए वैल्यू निकालें हम कौन सी, मिनिमम, तो इसकी मिनिमम वैल्यू न्यूनतम मान जो है वो क्या होगा, root of A plus root of B का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये टोटल हमने कितने पॉइंट लिखे हैं, एक, दो, तीन और ये चारों पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं जिससे कि मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यूज के जो क्वेश्चंस हैं वो इजीली हम कर पाएंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। तो हमने 20 क्वेश्चन कर लिए हैं। क्वेश्चन नंबर 21 से हम स्टार्ट कर रहे हैं पार्ट नंबर सेकंड में। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर 21 जो है वो आपके सामने क्या कह रहा है, आपको कह रहा है find the value of sine square 25 degree plus sine square 65 degree plus cosec square 57 degree minus tan square 33 degree. ठीक है, ये वही क्वेश्चन है जो ऊपर है, ऊपर वाला इंग्लिश में और ये आपका हो गया क्वेश्चन हिंदी में। तो इसे सॉल्व करना है, अभी कर लेते हैं। तो देखिएगा जो हमने पार्ट वन में कॉन्सेप्ट देखा था कि साइन स्क्वायर के theta one plus theta two जो होता है वन के इक्वल होता है जब थीटा वन और थीटा टू का टोटल कितना होता है 90 डिग्री। तो ये वाला जो आप देख पा रहे हैं sine square 25 plus sine square 65 plus cosec square 57 minus tan square 33 degree. तो इसकी वैल्यू तो हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कितनी हो गई, वन हो गई। क्यों? क्योंकि sine square theta one plus sine square theta two वाला फॉर्मेट बन रहा है हमारे पास, और मैं देख सकता हूं थीटा वन और थीटा टू दोनों का टोटल 90 डिग्री हो रहा है, तो ये वैल्यू तो आपके पास आ गई, एक बात खत्म। Cosec square 57 minus tan square 33 है, तो दोनों में अब अगर हम सर्वसमीका लगाना चाहें तो क्या लगा सकते हैं क्या? नहीं, अभी तो नहीं लगेगी क्योंकि एंगल अलग अलग है। ठीक है, तो दोनों के एंगल सेम कर लेते हैं, तो कॉसेक को हम चेंज कर लेते हैं। तो देखिएगा क्या लिख सकते हैं हम इसको, cosec square 90 minus 33 degree minus tan square 33 degree. ठीक है, यहां तक तो वन प्लस 90 माइनस थीटा है तो चेंज होगा, कॉसेक किस में चेंज होगा, तो साइन कॉस में, टेन कॉट में और सेक कॉसेक में या फिर कॉसेक सेक में चेंज होता है, तो ये चेंज होगा किस में, सेक में, और प्लस का होगा या माइनस का, तो 90 माइनस थीटा है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा तो ये प्लस का ही होगा। तो इसका मतलब ये हो गया सेक स्क्वायर 33 डिग्री और ये माइनस टेन स्क्वायर 33 डिग्री।
ठीक है, अब इसको सॉल्व करना आराम से कर सकते हैं। देखिए हमें पता है one plus sec square theta क्या होता है, one plus sec square theta होता है टेन स्क्वायर थीटा सर्वसमीका से, तो one plus sec square thirty three degree है, तो इसको मैं लिख सकता हूं टेन स्क्वायर थर्टी थ्री डिग्री। तो इसका मतलब आंसर आपको दिख रहा है कितना आ रहा है, ये टेन स्क्वायर थर्टी थ्री माइनस ये टेन स्क्वायर थर्टी थ्री, तो ये कितना हो गया, ये वैल्यू हो गई आपकी कितनी, जीरो, जो कि मैं देख सकता हूं लास्ट ऑप्शन, चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, तो सिंपल सा हमने जो पार्ट वन में कॉन्सेप्ट समझा था उसी से इसको सॉल्व किया है। 65 और 25 ये ऐड करने पर आपको दिख रहा है 90 हो रहा है, तो इसकी वैल्यू आ गई वन। हमने कॉसेक को चेंज कर लिया, 90 माइनस तैतीस सत्तावन होता है, कोई दिक्कत नहीं है। 90 माइनस थीटा है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा, तो 90 है तो चेंज होगा, तो कॉसेक चेंज होता है सेक में। ठीक है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में सबके सब प्लस होते हैं तो ये प्लस में आ गया। अब हमें पता है हमने इसको छेड़ा ही नहीं, बिल्कुल ऐसा ही चल रहा है। One plus sec square theta tan square theta होता है, तो वो थीटा की वैल्यू थर्टी थ्री है तो वैल्यू रख दी, सर्वसमीका से ये वैल्यू आ गई, ये माइनस की ये प्लस की जुड़कर जीरो हो गया, तो ऑप्शन फोर्थ हमारा सही हो गया। बात करते हैं ट्वेंटी टू के बारे में, क्या कह रहा है ट्वेंटी टू देखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कह रहा है two sine square theta plus three cos square theta जो है उसकी आपको पूछ रहा है न्यूनतम मान क्या होगा, मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो two sine square theta plus three cos square theta, इसका मिनिमम वैल्यू आपको पूछा जा रहा है। तो हमने अभी अभी स्टार्टिंग में ही लिखा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिएगा जब क्वेश्चन स्टार्ट किया था हमने उसी टाइम हमने बात की है कि अगर a sine square theta plus b cos square, sorry ये देख सकते हैं ये रहा a sine square theta plus या माइनस कुछ भी बी कॉस स्क्वायर थीटा है, तो मिनिमम वैल्यू होती है जो ए और बी में छोटा होता है वो। तो हमारा क्वेश्चन ये रहा, तो ये है हमारा सवाल कि two sine square theta plus three cos square theta, तो बिल्कुल ये इस फॉर्मेट में है हमारे पास a sine square theta plus b cos square theta वाले फॉर्मेट में। तो इसमें मिनिमम वैल्यू क्या होती है जो ए और बी में मिनिमम होता है, तो ए और बी, ए कितना है यहाँ पर दो और बी कितना है यहाँ पर थ्री। तो मैं देख सकता हूँ मिनिमम क्या है दोनों में टू, तो इस पूरे की मिनिमम वैल्यू क्या होगी टू। अगर इस पूरे की मैक्सिमम वैल्यू पूछते तो ए और बी में जो बड़ा होता वो होता, और बड़ा कौन है दोनों में तीन, तो उस समय आंसर होता थ्री। लेकिन अभी मिनिमम न्यूनतम मान पूछा है तो इन दोनों में छोटा है कौन दो, तो दो मतलब थर्ड ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही होगा। ये तो हो गया शॉर्ट तरीका जो चीजें हम याद रखकर कर सकते हैं। इसी को आप लॉन्ग मेथड से करना चाह रहे हैं तो कैसे होगा देखिएगा। तो इसके लिए हम ये क्वेश्चन है हमारे पास, ए और बी यहाँ से हटा देते हैं क्योंकि अब हम इसको पूरे मेथड से करना चाह रहे हैं तो कैसे करेंगे देखिए।
क्या लिख सकते हैं हम इसको, two sine square theta three cos square theta, इसको मैं लिख सकता हूं two cos square theta plus cos square theta. तो दोनों में से टू कॉमन ले लूं तो अंदर बच गया sine square theta plus cos square theta, जिसकी वैल्यू कितनी हो गई वन, प्लस वो रह गया आपके पास क्या, कॉस स्क्वायर, तो टू का वन से two plus cos square theta. अब मिनिमम वैल्यू ले रहे हैं तो कॉस थीटा की मिनिमम वैल्यू जीरो होती है, तो टू प्लस जीरो कितना आया टू। तो इतना लंबा चौड़ा हमने सॉल्व किया तब आंसर दो आया, नहीं तो अगर ये चीज याद है तो सीधा देखकर आंसर कर सकते हैं, जो भी कितना आ रहा है टू ही आ रहा है, जो कि ऑप्शन कौन सा है तीसरा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आपको कह रहा है कि मिनिमम वैल्यू क्या होगी, न्यूनतम मान क्या होगा। यह है आपका इंग्लिश वाला क्वेश्चन और यही क्वेश्चन यहां से फिर से स्टार्ट हुआ है जो कि हिंदी में है। चलिए मिनिमम वैल्यू निकालनी है, अभी निकाल लेते हैं। क्वेश्चन क्या आपके सामने देखिए, sine square theta plus cos square theta plus cosec square theta plus sec square theta plus tan square theta और लास्ट में कॉट स्क्वायर थीटा, इसकी मिनिमम वैल्यू चाहिए। तो सारे के सारे एक साथ दे दिए, sine cos tan cot sec cosec, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो सबसे पहले हम इसको लेते हैं, देखिएगा sine square theta plus cos square theta, इसकी मिनिमम वैल्यू देखनी है। तो हमने देखा है a sine square theta plus या माइनस कुछ भी हो, बी कॉस स्क्वायर थीटा, उसकी मिनिमम वैल्यू जो ए और बी में छोटा होता है वो, और जो मैक्सिमम वैल्यू जो ए और बी में बड़ा होता है वो। तो ए और बी क्या होता है, जो साइन के साथ में है वो ए, और जो बी है वो कॉस स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट है जो कॉस के साथ में है वो। तो यहाँ साथ में कुछ भी नहीं है, इसका मतलब बाय डिफॉल्ट कितना है वन है, तो इसका मतलब ए भी वन है बी भी वन है, तो इसके लिए मिनिमम वैल्यू भी वन होगी और इसके लिए मैक्सिमम वैल्यू भी वन होगी। तो हम पहले इन दो की ही निकाल रहे हैं जो कि मिनिमम वैल्यू आ चुकी है कितनी वन। ये प्लस का साइन है तो ये प्लस का साइन फिर से लगा दिया। ये कैसे किया, जो हमने स्टार्टिंग में लिखे हैं वहीं से हम इसको कर रहे हैं। आप देख सकते हैं, ये देखिए a sine square theta plus minus b cos square theta, maximum जो दोनों में बड़ा है और मिनिमम जो दोनों में छोटा है। तो इसी फॉर्मेट का है हमारे पास ये क्वेश्चन, ये देखिए, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं ये जो आगे चार हैं उनके बारे में, तो इनको भी हम देख लेते हैं। तो हमने देखा है क्या tan square theta plus cot square theta के बारे में भी कि tan square theta plus cot square theta जो है इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है।
हमने देखा, देखिएगा a tan square theta plus b cot square theta, या फिर a sine square theta plus b cosec square theta, या फिर a cos square theta plus b sec square theta. ये देख सकते हैं यहाँ पर, ये लिखा हुआ आपके सामने, ये देखिए a tan square theta plus b cot square theta, और जो दोनों बातें बोली वो भी लिखी हुई है। मिनिमम होता है two root of A B और मैक्सिमम होता है इन्फिनिटी। तो इसका मतलब अभी काम में क्या आ रहा है, टेन वाला और कॉट वाला, तो मिनिमम क्या होगा two root of A B, A मतलब जो टेन के साथ और बी मतलब जो कॉट के साथ। तो जो हमारा क्वेश्चन है उसमें चलते हैं फिर से। तो मैं देख सकता हूँ यहाँ पर टेन और कॉट के साथ कुछ भी नहीं है कोफिशिएंट के तौर पर, तो क्या है बाय डिफॉल्ट वन। तो इसका मतलब इसके लिए रिजल्ट क्या आ गया, इसके लिए रिजल्ट आ गया हमारे पास two root of A B, A B one और बी बी वन। ठीक है, यहाँ तक। अब बात करते हैं ये जो बीच में बच गया है इसके बारे में। इसके लिए भी हमने लिखा है क्या कि a sec square theta plus b cosec square theta, इसकी मिनिमम वैल्यू होती है क्या, root of a plus root of b का होल स्क्वायर। आप देख सकते हैं बिल्कुल ये लिखा हुआ है, जब हमने स्टार्ट किया था तभी लिखा था यहाँ पर, तो आप देखेंगे ये लिखा हुआ आपके सामने, ठीक है, ये देखिए। तो minimum value root of a plus root of b का होल स्क्वायर, तो बस वैल्यू रख लेते हैं जब पता है हमें। तो ए और बी मतलब जो सेक और कॉसेक के साथ में, तो इनके साथ कुछ भी नहीं है, तो बाय डिफॉल्ट कितना है, वन है। तो इसका मतलब क्या हो गया, रूट ऑफ ए मतलब root of one plus root of b मतलब रूट ऑफ वन का होल स्क्वायर, ये आ गया आपका आंसर। तो ये वन प्लस वन और वन टू, टू का square four plus one into one one, root one one और टू का वन से टू, तो चार दो छह और एक सात, सेवन आपका आंसर आ गया, जो कि हम देख सकते हैं ऑप्शन आपका मैच कर रहा है कौन सा, लास्ट वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 24, देखिए 24 आपको कह रहा है four tan square theta plus nine cot square theta का न्यूनतम मान क्या होगा, मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो हमने देखा है a tan square theta plus b cot square theta, इसकी मिनिमम वैल्यू होती है two root of A B. A होता है टेन के साथ वाला, बी होता है कॉट के साथ वाला। तो ए क्या हो गया हमारा फोर और बी क्या हो गया हमारा, आगे आपका आंसर। ठीक है, इसको लॉन्ग मेथड से भी कर सकते हैं, लेकिन चीजें याद रखकर हाथों हाथ बिना कुछ लिखे ऑप्शन टिक किया जा सकता है इन थ्योरम्स को, इन प्रमेय को ध्यान में रखकर। चलिए बात करते हैं यहाँ पर रूट ऑफ नौ और चार कितना छत्तीस, तो रूट ऑफ छत्तीस कितना हो गया छह, दो का छह से गुणा आंसर कितना बारह, इसका मतलब तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 के बारे में। क्या कह रहा है 25 देखिए।
आपको कह रहा है sine theta plus sine square theta is equals to one, then the value of cos square theta plus cos power four theta क्या होगा। चलिए आपको गिवन है कि sine theta plus sine square theta is equals to कितना है, वन है। तो आपको पूछ रहा है cos square theta plus cos power four theta क्या होगा। चलिए देखते हैं। तो ये sine theta equals to sine square theta उधर जाएगा तो one minus sine square theta, और one minus sine square theta को मैं लिख सकता हूं कॉस स्क्वायर थीटा। तो हमें एक बात पता चल गई कि कॉस स्क्वायर थीटा का मतलब साइन थीटा है। तो जो पूछा है उसमें cos square theta plus cos की पावर फोर थीटा है, तो ठीक है, तो cos square theta plus cos की पावर फोर थीटा यही तो पूछ रहा है। तो कॉस स्क्वायर थीटा का मान तो साइन थीटा है, तो ये लीजिए लिख दिया साइन थीटा। कॉस की पावर फोर थीटा मतलब कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर, तो इसको मैं लिख सकता हूं कॉस स्क्वायर थीटा का स्क्वायर, तो कॉस स्क्वायर थीटा का मतलब तो साइन थीटा है, तो ये साइन स्क्वायर थीटा हो गया। ठीक है, तो sine theta plus sine square theta निकालो या फिर cos square theta plus cos की पावर फोर थीटा निकालो, एक ही बात है, क्योंकि जो दे रखा था वहां से हमें पता चल गया कि sine theta cos square theta के बराबर है। हमें जो पूछा है वो पूछा है cos square theta plus cos की पावर फोर थीटा, तो हमने कॉस स्क्वायर थीटा का तो मान रख लिया जो कि ये रहा साइन थीटा, और कॉस पावर फोर थीटा है ना, तो स्क्वायर का स्क्वायर है, तो कॉस स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर और कॉस स्क्वायर थीटा का मतलब साइन थीटा, तो साइन स्क्वायर थीटा हो गया। अब मैं चाहे ये निकालूं या फिर ये निकालूं, एक ही बात है क्योंकि दोनों एक दूसरे के बराबर है। लेकिन मुझे पूछा तो क्वेश्चन में ये है, इसका मतलब ये है, और ये दे रखा है मेरे को सवाल में ही कि ये किसके बराबर है, एक के, तो रिजल्ट आ गया किसका, एक। इसका मतलब आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है देखिए, क्वेश्चन नंबर 26 आपको कह रहा है कि इसको थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं क्योंकि ये तो सेम क्वेश्चन हो गया जो अभी हमने किया था वही। तो यहां पर इसको कर लेते हैं हम प्लस की जगह माइनस, ये हो गया आपके माइनस। उससे क्या होगा, क्वेश्चन थोड़ा चेंज हो जाएगा पिछले वाले से, ये माइनस ये माइनस। चलिए कॉन्सेप्ट वही है, बस प्लस की जगह माइनस है, इतना ही फर्क है। तो देखते हैं इसको, sine theta plus sine square theta is equals to one, then find out the value of cos square theta minus cos की पावर फोर थीटा। चलिए देखते हैं, तो sine theta plus sine square theta is equals to one है, तो मैं देख सकता हूं यहां से साइन थीटा जो है वो हो गया one minus sine square theta, और सर्वसमीका से हमें पता है कि साइन स्क्वायर थीटा जो है वो किसके बराबर होता है, कॉस स्क्वायर थीटा।
ठीक है, तो साइन थीटा का मान आ गया कॉस स्क्वायर थीटा के बराबर। अब जो हमें पूछा है वहां चलते हैं। हमें पूछा है cos square theta minus cos power four theta, तो cos square theta minus cos power four theta, तो कॉस स्क्वायर थीटा कितना है, साइन थीटा, तो ये लीजिए साइन थीटा लिख दिया, माइनस कॉस पावर फोर थीटा, तो आप इधर स्क्वायर करेंगे तो इधर इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, तो कॉस पावर फोर थीटा किसके बराबर आ गया, साइन स्क्वायर थीटा के, तो ये लीजिए साइन स्क्वायर थीटा लिख दिया। ठीक है, यहाँ तक ये आ गया आपका आंसर। अब अब आपको ऑप्शन में देखें, अब इसमें और क्या कर सकते हैं हम, और ये कर सकते हैं साइन थीटा बाहर ले लें तो वन माइनस साइन थीटा अंदर रहेगा, ठीक है, फिर वन माइनस साइन थीटा रहेगा, उससे कुछ मतलब नहीं है इसका। अगर हम ज्यादा से ज्यादा इसमें ये कर सकते हैं, कॉमन ले सकते हैं, तो वन माइनस साइन थीटा नहीं आ रहा ऑप्शन में, तो इसका मतलब इसका ऑप्शन क्या होगा, नन ऑफ दीज, मतलब इनमें से कोई नहीं। जैसा कि आपको पता है बीच पे प्लस था, सेम वही क्वेश्चन था, तो हमने अपने लिए इसको चेंज कर लिया, प्लस की जगह माइनस कर लिया, तो ये आंसर आ गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऑप्शन में मैच नहीं कर रहा तो एक ऑप्शन आपका नन ऑफ दीज भी है, तो वो आंसर हो जाएगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 27 के बारे में। क्या कह रहा है सत्ताईसवां सवाल देखिए, यदि sec A plus tan A is equals to two है तो sec A की वैल्यू क्या होगी। तो ये करने से पहले आपको एक छोटा सा नोट बताते हैं, मतलब एक लॉजिक बताते हैं, कॉन्सेप्ट बताते हैं, क्या है वो देखिएगा। Sec theta plus tan theta is equals to अगर x होता है तो sec theta minus tan theta जो है वो क्या होता है, वन अपॉन एक्स होता है। ये आप प्रमेय थ्योरम के तौर पर इसको याद रख सकते हैं, पहली बात। एक और इसी तरह से याद रखा जा सकता है, इन सबको डिराइव किया जा सकता है, लेकिन वो किसी काम के नहीं है, आपको सीधा रिजल्ट पता होना चाहिए। Sec theta plus tan theta वैसे ही हम लिख सकते हैं क्या, cosec theta plus cot theta, अगर आपके पास x है तो cosec theta minus cot theta जो है वो किसके बराबर होगा, वन अपॉन एक्स के। तो ये दो थ्योरम, दो प्रमेय याद रखी जा सकती है, इनको पूरा डिराइव किया जा सकता है ये कैसे हो रहा है, लेकिन कहीं काम नहीं आएगा, रिजल्ट काम आएंगे। अगर आपको ये दे रखा है तो आप ये निकाल सकते हो, और अगर ये दे रखा है तो ये निकाल सकते हो। वैसे ही अगर ये है तो ये निकल जाएगा और ये है तो ये निकल जाएगा। और कैसे काम आएगा, जो क्वेश्चन आपके सामने है वहां पर आपको पता चल रहा है। देखिए आपको कह रहा है sec A plus tan A is equals to कितना है, टू है, तो मुझे sec A plus tan A की वैल्यू दे रखी है कितनी, दो। थीटा की जगह यहाँ ए है, सिर्फ इतना ही फर्क है।
ठीक है, मुझे पूछ रहा है सेक ए क्या होगा, तो सेक ए क्या होगा ये पूछा जा रहा है। दो तरीके हैं, या तो इसमें से सेक जो है वो हटाया जाए, ठीक है, तो सेक से डिवाइड करोगे आप, फिर ए की वैल्यू आएगी, मतलब सेक ए निकालना है तो या तो सेक ए हटाकर टेन ए निकाल लो, फिर इसमें रखो इस तरह से, या फिर हम इस पूरे में से टेन हटाएं तो बचा हुआ सेक ए की वैल्यू हो जाएगी। तो इतना कॉम्प्लिकेटेड काम करने से अच्छा सिंपल सा आप इस थ्योरम को ध्यान में रखकर इसका आंसर एक सेकंड में बता सकते हैं। Sec theta plus tan theta अगर x होता है तो sec theta minus tan theta उसका इनवर्स होता है, तो sec a plus tan a मुझे दे रखा है, तो sec a minus tan a इसका इनवर्स होगा, इनवर्स मतलब वन बाई टू, उल्टा हो गया बस, ठीक है। अब अब मुझे पूछा गया sec a, तो मुझे पता है मैथमेटिक्स में एक फंडा होता है सिंपल सा क्या, कि दो वेरिएबल्स का सम उन्हीं दो वेरिएबल्स का अगर डिफरेंस आपको पता है तो फर्स्ट वाला वेरिएबल पूछ रहा है तो उन दोनों को ऐड करके हाफ कर दीजिए, आधा कर दीजिए। तो सेक ए निकालना आपको, तो सेक ए कैसे निकलेगा, दोनों को जोड़कर आधा कर दो, तो दो और आधा जुड़ेगा तो कितना हो जाएगा ढाई, मतलब पांच बटा दो। पांच बटा दो का भी आधा करना है तो फाइव बाई टू का भी हाफ करना है, तो ये लीजिए तो आंसर आ गया फाइव बाई फोर। तो पांच बटा चार जो कि मैं देख सकता हूं तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए, अगर इसमें आपको टेन ए पूछा होता तो इन दोनों का डिफरेंस ले लेते, तो दो में से आधा गया तो कितना बचता डेढ़, मतलब थ्री बाई टू, उसका भी आधा करते तो आंसर आ जाता थ्री बाई फोर, अगर आपको टेन पूछा होता तो। क्यों? क्योंकि मैथमेटिक्स में एक फंडा होता है जो कि हम अर्थमेटिक में देखते हैं कि अगर x प्लस वाई बराबर कुछ है जैसे कि a है और x माइनस वाई बराबर आपके b है, अगर आपको x पहला वाला पूछा जाए तो a प्लस बी करके हम आधा कर दें तो x मिल जाता है, और y अगर पूछा जाए दूसरा वाला वेरिएबल दूसरा वाला चर पूछा जाए तो a माइनस बी करके हम आधा कर दे तो आंसर मिल जाता है। वही चीज हमने यहाँ पर लगाई, और ये कहाँ से आया वन बाई टू, उसके लिए ये थ्योरम हमने परमय काम में ली। चलिए, ये था क्वेश्चन नंबर 27। बात करते हैं 28 के बारे में। क्या कह रहा है अट्ठाईसवां, देखिए जो अभी अभी हमने सीखा है वहीं से आया ये क्वेश्चन भी। देखिए हमने क्या देखा अभी, sec a plus tan a अगर x है तो sec a minus tan a one upon x होगा। वैसे ही हमने देखा था कि cosec a प्लस अगर हम बात करें cot a, ये देखिए लिखा हुआ आपके सामने, ठीक है, cosec a plus cot a अगर आपके सामने x है तो cosec a minus cot a क्या होगा, इसका उल्टा मतलब वन अपॉन एक्स। तो अगर ये पता है तो ये निकल जाएगा, और वैसे ही मैंने कहा था ये पता है तो ये ऊपर वाला निकल जाएगा। अब देखते हैं क्या पता है और क्या निकालना है। आपको कह रहा है cosec theta minus cot theta, इस बार माइनस वाला पता, ठीक है, तो cosec theta minus cot theta is equals to है सेवन बाई टू।
ठीक है, तो माइनस वाली चीज पता है तो प्लस वाली निकालनी है, तो माइनस वाली का उल्टा ही तो है प्लस वाला, तो माइनस वाली पता है तो प्लस वाली क्या होगी, cosec theta plus cot theta, इसका उल्टा तो उल्टा हो गया टू बाई सेवन। लेकिन ये नहीं निकालना है हमें, सिर्फ कॉसेक थीटा निकालना है। तो वही चीज आ गई, दो वेरिएबल का डिफरेंस और दो वेरिएबल का टोटल, दो चर का हम देख सकते हैं अंतर और दो चरों का क्या है योगफल। तो पहले वाला चर निकालना है तो दोनों को जोड़कर हम क्या कर देते हैं आधा, जो अभी मैंने बताया था आपको x प्लस वाई और x माइनस वाई वाला हिसाब, x निकालना है तो जो x प्लस वाई बराबर a और x माइनस वाई बराबर b हमने माना था, तो x निकालते टाइम a प्लस बी बटा दो और y निकालते टाइम a माइनस बी बटा दो। तो हमें फर्स्ट वाला निकालना है तो निकाल सकते हैं, कॉसेक थीटा बराबर दोनों को ऐड करूंगा और फिर आधा करूंगा, ऐड कर लेते हैं दोनों को, ये लीजिए एलसीएम कितना आ जाएगा, दो और सात का ऐड करेंगे, इधर ही कर लेते हैं, दो और सात का एलसीएम आ गया कितना चौदह, दो से चौदह गया सात, सात का सात से गुण पचास, सात से चौदह गया दो, दो का दो से चार, फोर्टी नाइन और फोर कितना ये फिफ्टी थ्री अपॉन फोर्टीन, ये तो आ गया इनका टोटल। इसका भी हाफ करना है तो फिफ्टी थ्री अपॉन फोर्टीन का भी हाफ करेंगे तो कितना आ जाएगा फिफ्टी थ्री अपॉन ट्वेंटी एट, तो तिरपन बटा अट्ठाईस है हमारे पास, जो कि आपका तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। ये किसकी वैल्यू आई है, ये कॉसेक थीटा की वैल्यू। अगर ये कॉट थीटा की वैल्यू पूछते तो, तो इन दोनों का डिफरेंस लेते और उसका आधा करते तो वैल्यू आ जाती। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29 के बारे में। क्या कह रहा है उनतीसवां देखिए, if sin theta plus sin square theta is equals to 1 then what is the value of cos power 12 theta plus 3 cos power 10 theta plus 3 cos power 8 theta plus cos power 6 theta minus 1। ठीक है, ये ब्रैकेट जो बंद होता हुआ दिखाई दे रहा है ये स्टार्ट ही नहीं हुआ तो बंद करने की जरूरत नहीं है, आप इसको यहाँ से हटा सकते हैं। चलिए तो आराम से कर सकते हैं। इस तरह के क्वेश्चन हमने दो देखे हैं, लेकिन ये थोड़ा उससे भी बड़ा क्वेश्चन है, लेकिन तरीका वही है जो हमने समझा है उसी तरीके से होगा। आपको क्या दे रखा है, ये दे रखा है, ठीक है। तो हमें पता है जो गिवन है हमें sine theta plus sine square theta is equals to one. यहां से मैं देख सकता हूं कि sine theta is equals to one minus sine square theta मतलब कॉस स्क्वायर थीटा। एक बात पता चल गई कि साइन थीटा बराबर कॉस स्क्वायर थीटा, तो जो आपको कॉस में क्वेश्चन पूछा गया उसको साइन में हम चेंज कर लेंगे। देखिए क्या पूछ रहा है, cos power twelve theta plus three cos power ten theta plus three cos power eight theta plus cos power six theta minus one. ठीक है, चलिए तो देखिएगा ये बारह है तो इसको दो पावर में लिखूंगा तो क्या लिख सकता, अब वैसे एक एक स्टेप लिख रहे हैं, अब एक एक स्टेप लिखने की जरूरत नहीं है, मैं सीधा इसको साइन में रिप्रेजेंट कर सकता हूं क्योंकि बारह है, दो की पावर में लिखना है तो cos टू थीटा उस पर होल पावर लग जाएगी सिक्स, क्योंकि दो और छह का गुणा कितना होता है आपके बारह। ठीक है, चलिए अगर लिख कर देखें तो इसको मैं लिखूंगा कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू आपको पता है तो ये लीजिए छह, क्योंकि दो और छह का गुणा बारह हो जाएगा। अब कॉस स्क्वायर थीटा कितना है साइन, तो ये हो गया साइन की पावर सिक्स थीटा प्लस थ्री, इसको भी लिख सकता हूं मैं कॉस, ठीक है, स्क्वायर थीटा की वैल्यू पता है तो फाइव कहाँ चला जाएगा बाहर, क्योंकि पांच और दो कितना हो गया गुणा करने पर दस, तो ये हो गया थ्री, कॉस स्क्वायर थीटा कितना है साइन थीटा, ये लीजिए प्लस थ्री कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू हमें पता है तो ये आ गया कितना चार, दो का चार से गुणा कितना आठ, तो ये हो गया थ्री, कॉस स्क्वायर थीटा हमारे पास साइन थीटा है तो साइन की power four theta plus cos six theta है पावर, तो इसको मैं लिख सकता हूँ कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू पता है तो उसी में तोड़ना है, तो ये थ्री हो गया। ठीक है, तो ये हो गया साइन क्यूब माइनस वन। चलिए अब ये जो आपके सामने फॉर्मूला आया है, ये फॉर्मूला बना है हमारा जो ए क्यूब और बी क्यूब वाले फॉर्मूले होते हैं उसके अनुसार ये फॉर्मूला आपके सामने बनकर आया है। ठीक है, तो फॉर्मूला कैसे बनकर आया देख सकते हैं हम यहाँ पर a cube minus b cube वाला फॉर्मूला बनेगा। देखिएगा कॉस स्क्वायर थीटा की वैल्यू साइन थीटा है, फाइव लगा हुआ है तो ये यहाँ पर फाइव लगा। अब ये जो फॉर्मूला आपका यहाँ से यहाँ तक दिख रहा है ये फॉर्मूला बनेगा आपका ए क्यूब और बी क्यूब वाला जो फॉर्मूला है, जो कि हम देख सकते हैं फॉर्मूला है ये sine theta plus sine square theta का whole cube, sine theta plus sine square theta का होल क्यूब माइनस वन अपनी जगह पर यूं का यूं पड़ा है। ए प्लस बी का होल क्यूब हो गया, क्योंकि क्या होता है a cube plus b cube plus three a b, a plus b तो ए क्यूब तो साइन क्यूब थीटा दिख रहा है क्या आपको? बिल्कुल है। Plus b cube sine square theta का क्यूब साइन की पावर सिक्स थीटा बिल्कुल है, plus three a b, three a b मतलब साइन थीटा और साइन स्क्वायर थीटा, तो ये जुड़कर आधार समान होने पर कितना हो गया थ्री साइन क्यूब थीटा, और ए प्लस बी तो अंदर sine theta plus sine square theta, तो एक बार पांच एक बार चार बिल्कुल हमारे सामने है। ठीक है, तो इसकी वैल्यू मैं देखूं sine theta plus sine square theta की वैल्यू हमको दे रखी है एक, एक का क्यूब करूंगा एक और उसमें से एक कम करूंगा तो आंसर आएगा इसका जीरो।
एक का क्यूब एक, माइनस वन माइनस वन और ये प्लस वन जीरो, तो सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, जो कि हमारा सेकंड ऑप्शन जीरो दे रहा है, ठीक है। चलिए, तो ये था क्वेश्चन नंबर 29। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30 के बारे में, 30 के बारे में। क्या कह रहा है 30, देखिए आपको कह रहा है यदि थीटा एक न्यून कोण है और सात sine square theta plus three cos square theta is equals to कितना है चार, तो टेन थीटा कितना होगा। तो देखिए seven sine square theta plus three cos square theta is equals to कितना है फोर। तो हमें किसकी वैल्यू पूछ रहा है, टेन थीटा की वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। टेन थीटा की वैल्यू पूछ रहा है तो टेन हमें पता है क्या होता है, साइन बटा कॉस, तो साइन बटा कॉस होता है, तो हम कर लेते हैं इस पूरे को किससे डिवाइड, इस पूरे को डिवाइड कर लेते हैं हम कॉस स्क्वायर थीटा से, ताकि टेन बन जाएगा। तो ये आ गया seven sine square theta upon cos square theta tan square theta plus cos square theta upon cos square theta one, मतलब ये थ्री का थ्री, ये four upon cos square theta, तो अपॉन में कॉस स्क्वायर थीटा मतलब सेक स्क्वायर थीटा हो गया। चलिए आपको तो टेन निकालना है, सिर्फ निकाल लेंगे। तो देखिए seven tan square theta plus three, ये फोर सेक स्क्वायर थीटा को मैं लिख सकता हूं क्या सर्वसमीका से, हमें पता है क्या होता है कि one plus sec square theta होता है tan square theta, one plus sec square theta is equals to क्या होता है, हमने sorry one plus tan square theta equals to क्या होता है सेक स्क्वायर थीटा। सर्वसमीका देखिए हमने पार्ट वन में, one plus tan square theta is equals to sec square theta, तो सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू है हमारे पास one plus tan square theta, तो इस सेक स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं one plus tan square theta, ये आ गया one plus tan square theta. बस हो गया हमारा काम। अब सिंपल सा सिंप्लीफिकेशन है जो कि आप एक स्टेप में करें या बिना लिखे करें या दस स्टेप में करें, वो आपके ऊपर है। आपको दिख रहा है कि फोर का वन से फोर हो जाएगा मल्टीप्लीकेशन, ये थ्री है, थ्री उधर जाएगा तो फोर में से थ्री लेस होगा तो वन बचेगा। ये फोर टेन स्क्वायर थीटा है, ये सेवन टेन स्क्वायर थीटा इधर आएगा तो सेवन टेन स्क्वायर में से फोर टेन स्क्वायर जाएगा तो कितना बचेगा आपके पास थ्री टेन स्क्वायर थीटा। तो tan square theta is equals to आ रहा है वन बाई थ्री, तो tan theta is equals to one by root three आएगा, जो कि सेकंड ऑप्शन आपका सही होगा। और लिख कर करें तो दो तीन स्टेप बन रहे हैं तो देखते हैं, तो हम देख सकते हैं फोर अंदर मल्टीप्लाई हो गया। जैसा कि मैंने कहा इसके बाद में आप कितना लिखते हैं वो आपके ऊपर है, लेकिन हम पूरा लिख लेते हैं ताकि समझ में सबको आ जाए। सेवन टेन स्क्वायर और फोर टेन स्क्वायर इधर आएगा तो सेवन टेन स्क्वायर में से फोर टेन स्क्वायर जाएगा तो थ्री टेन स्क्वायर बचेगा। ये आया थ्री टेन स्क्वायर थीटा।
बराबर ये चार है, ये तीन है, तीन उधर जाएगा, प्लस का है तो उधर जाकर माइनस का होगा, चार में से तीन जाएगा, एक बचेगा। हमें तो सिर्फ टेन थीटा निकालना है, तो ये वन बाई थ्री हुआ और स्क्वायर हटा तो उसका रूट हुआ, तो एक का रूट एक और तीन का रूट तीन, तो वन बाई रूट थ्री मतलब सेकेंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, tan fifty seven degree plus cot thirty seven degree upon tan thirty three degree cot fifty three degree. ठीक है, चलिए देखते हैं इसको। तो देखिएगा, ऊपर वाले को कॉट में बदल लेते हैं, नीचे वाले को टेन में बदल लेते हैं। जरूरी है क्या? नहीं, आप चाहो तो ऊपर वाले को टेन में बदल लो, नीचे वाले को कॉट में बदल लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। साइन कॉस में भी कर सकते हैं इसको, लेकिन साइन कॉस में करेंगे फिर से टेन कॉट में ही आना पड़ेगा, ऑप्शन वही दिख रहे हैं इसलिए। चलिए फिर हमने इसको चेंज किया तो इसको मैं लिख सकता हूं क्या, टेन नाइन्टी माइनस कितना थर्टी थ्री, और इसको मैं लिख सकता हूं क्या, कॉट नाइन्टी माइनस कितना, आप देखेंगे फिफ्टी थ्री के लिए ये थर्टी सेवन। चलिए, क्योंकि नब्बे में से सैंतीस जाएगा तिरपन आ जाएगा, और इधर अगर नब्बे में से तैंतीस जाएगा तो सत्तावन आ जाएगा। तो टेन नाइन्टी है, नाइन्टी है तो चेंज होगा, टेन चेंज होगा कॉट में, कितना आ गया थर्टी थ्री, नाइन्टी माइनस थीटा है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा जहां पर सभी प्लस में होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। और ये कॉट थर्टी सेवन, ये हो गया टेन थर्टी थ्री, और ये हो गया नाइन्टी है तो चेंज होगा, कॉट चेंज होगा टेन में और प्लस में ही आएगा क्योंकि फर्स्ट वाले क्वाड्रेंट में ही जा रहे हैं। चलिए अब अब इसको मैं लिख लेता हूं वन अपॉन टेन और इसको मैं लिख लेता हूं वन अपॉन कॉट। चलिए लिखते हैं वन अपॉन टेन, ये हो गया कितना thirty three, cot thirty seven upon tan thirty three और ये वन अपॉन कॉट थर्टी सेवन। बस आ गया अब आपका आंसर। एलसीएम ले लीजिए तो नीचे आएगा टेन थर्टी थ्री और इसके नीचे वाला एलसीएम होगा कॉट थर्टी सेवन, तो ऊपर क्या बन गया one plus cot thirty seven tan thirty three, LCM कितना है टेन थर्टी थ्री और इसके लिए एलसीएम कितना है कॉट थर्टी सेवन, तो ये हो गया tan thirty three cot thirty seven, दिख रहा है क्या कैंसिल होने वाला है, plus one upon cot thirty seven.
ठीक है, तो कुछ कैंसिल होने के लिए है क्या? बिल्कुल ये पूरे से ये पूरा कैंसिल, तो क्या बचा आपके पास one upon tan thirty three upon one upon cot thirty seven. तो क्या लिख सकते हैं हम, वन अपॉन टेन को लिख सकते हैं कॉट, तो ये हो गया कॉट थर्टी थ्री, ये वन अपॉन कॉट है जिसको मैं लिख सकता हूँ टेन, ठीक है, तो वन अपॉन टेन होगा, तो वन अपॉन टेन को फिर से हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर कॉट। देखिएगा वन अपॉन टेन को तो हमने कॉट लिख दिया, ठीक है, ये वन अपॉन कॉट है तो वन अपॉन कॉट नीचे ही क्या बन चुका है, या फिर वन अपॉन कॉट है तो ऊपर ले जाते हैं तो कॉट थर्टी सेवन। क्या यहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन दिख रहा है? नहीं, टेन और कॉट दोनों में ऑप्शन है, तो कॉट थर्टी थ्री या कॉट थर्टी सेवन, कॉट थर्टी सेवन जरूर है, कॉट थर्टी थ्री कहीं नहीं है, तो इसका मतलब कॉट थर्टी सेवन है, तो अब हम इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है, तो चेंज करते हैं इसको, थर्टी थ्री और फिफ्टी, ये फिफ्टी थ्री और इसी में चल रहा है, ठीक है, तो हम इसको ले सकते हैं किस तरीके से, चलिए कॉट थर्टी थ्री को चेंज कर लेते हैं टेन में, तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं कॉट नाइन्टी माइनस फिफ्टी सेवन, तो नब्बे है तो चेंज होगा तो कॉट चेंज हो जाएगा टेन में, और कितना हो जाएगा फिफ्टी सेवन प्लस का या माइनस का, नाइन्टी माइनस थीटा मतलब फर्स्ट वाले में ही है तो प्लस का ही होगा, तो ये हो गया आपके tan fifty seven multiply cot thirty three. ऐसा ऑप्शन कहाँ दिख रहा है आपको टेन फिफ्टी सेवन और कॉट थर्टी थ्री का? Tan fifty seven cot thirty three, tan fifty seven और कॉट थर्टी थ्री का अगर हम देखें तो fifty seven thirty three, tan fifty seven एक ही जगह, कॉट थर्टी थ्री होना, सॉरी थर्टी थ्री नहीं थर्टी सेवन चल रहा है, मैंने गलती से थर्टी थ्री लिख दिया, ये लीजिए थर्टी सेवन, इसका मतलब ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो गया, सेकंड ऑप्शन आपका सही है, ठीक है। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। बात करते हैं थर्टी टू के बारे में, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिए, cosec square twenty three multiply cot square sixty seven minus sine square twenty three minus sine square sixty seven minus cot square sixty seven की वैल्यू क्या होगी। देखिए मल्टीप्लीकेशन में हमें टेन का पता है और कॉट का पता है, कॉसेक और कॉट का कोई मल्टीप्लीकेशन में रिलेशन नहीं होता है, तो हम चेंज कर लेते हैं, जो आपको क्वेश्चन दे रखा है पहले तो वो लिख लेते हैं, cosec square twenty three cot square sixty seven minus sine square twenty three minus sine square sixty seven minus cot square sixty seven, ठीक है। देखिएगा अब रिलेशन जो मल्टीप्लीकेशन में टेन और कॉट का ही होता है, लेकिन ये कॉसेक है तो कॉसेक को मैंने लिख, कॉसेक और कॉट का मल्टीप्लीकेशन रिलेशन नहीं होता तो कॉसेक को मैंने लिख लिया sine, one upon sine square twenty multiply cot को मैंने लिख लिया कॉस बटा कितना साइन।
माइनस इन दोनों में से माइनस बाहर ले लूं तो अंदर बच गया sine square twenty three plus sine square sixty seven, ये माइनस कॉट स्क्वायर सिक्सटी सेवन। देखिए अब आंसर आ चुका है आपका। हमें पता है कि कॉस और साइन आपस में बराबर होते हैं जब उनके कोणों का योगफल 90 डिग्री हो जाता है। तो 67 और 23 90 हो रहा है, इसका मतलब ये बराबर ये है, तो ये तो कैंसिल ही हो गया। और minus sine square theta one plus sine square theta two one होता है जब थीटा वन और थीटा टू का टोटल कितना होता है 90, तो हो रहा है 90, तो ये वैल्यू कितनी होगी, एक होगी। तो ये माइनस वन, वो माइनस पीछे वाला यूं का यूं लिख लेते हैं। यहाँ क्या बचा one upon sine square sixty seven, तो वन अपॉन साइन स्क्वायर है तो इसको मैं लिख सकता हूँ कॉसेक स्क्वायर सिक्सटी सेवन। अब देखिए सर्वसमीका लगा लेते हैं हम सिंपल सी। हमें पता है one plus cot square theta क्या होता है, one plus cot square theta होता है आपके कॉसेक स्क्वायर थीटा। जैसे one plus tan square theta आपके सेक स्क्वायर थीटा होता है, जैसे sine square theta plus cos square theta one होता है, तो वैसे ही one plus cot square theta क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा। तो ये तो कॉसेक एज इट इज लिख लेते हैं पहले वाला। इसमें से अगर मैं माइनस बाहर ले लूं तो अंदर क्या बच जाएगा, one plus cot square sixty seven, one plus cot square theta हो गया जो कि कॉसेक स्क्वायर थीटा होगा, जो कि हो गया कॉसेक स्क्वायर सिक्सटी सेवन। तो ये माइनस का ये प्लस का जुड़कर हो गया जीरो, जीरो मतलब ऑप्शन कौन सा सही हो गया आपका, चौथा ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया। ठीक है, चलिए बात करते हैं थर्टी थ्री के बारे में। क्या कह रहा है question number thirty three, tan theta upon one minus cot theta plus cot theta upon one minus tan theta, ये किसके बराबर होगा। चलिए इसको हम मल्टीप्लाई करवा लेते हैं किससे, इसको मल्टीप्लाई करवा लेते हैं टेन से, टेन थीटा से ही मल्टीप्लाई और टेन थीटा से ही हमने इसको डिवाइड करवा दिया, और इसको भी हम मल्टीप्लाई करवा देते हैं टेन से, टेन थीटा से मल्टीप्लाई और टेन थीटा से ही हमने इसको डिवाइड कर दिया। ठीक है, तो टेन थीटा टेन थीटा क्या हो गया, टेन स्क्वायर थीटा, नीचे टेन थीटा का वन से tan theta minus tan theta और कॉट थीटा का मल्टीप्लीकेशन कितना वन, क्योंकि कॉट टेन का उल्टा होता है, तो टेन थीटा गुणा कॉट थीटा लिखोगे, फिर कॉट को वन अपॉन टेन लिखोगे, टेन से टेन कटेगा वन ही बचेगा। तो ये टेन थीटा का वन से वन, सॉरी टेन थीटा और टेन थीटा कॉट थीटा का मल्टीप्लीकेशन वन प्लस ये आ गया टेन थीटा कॉट थीटा का मल्टीप्लीकेशन वन, टेन थीटा का वन से टेन थीटा और टेन थीटा का टेन थीटा से टेन स्क्वायर थीटा।
ठीक है यहाँ तक। चलिए अब अब हम चाहें तो नीचे से यहाँ से टेन थीटा कॉमन ले सकते हैं, टेन थीटा कॉमन ले लें, माइनस का कॉमन ले लेते हैं जिससे कि एलसीएम आ जाएगा हमारे पास। माइनस का कॉमन लेंगे तो ये टेन थीटा, ये tan theta minus one, minus बाहर लिया तो tan square theta minus tan theta हो गया, ठीक है। फिर टेन थीटा बाहर ले लिया तो टेन थीटा माइनस वन हो गया, ताकि एलसीएम दोनों का टेन थीटा माइनस वन बन सके। चलिए तो हमारे पास एलसीएम आ गया दोनों का, टेन थीटा माइनस वन से टेन थीटा माइनस वन जाएगा, टेन थीटा बचेगा, उसका उससे गुणा करेंगे तो ये टेन क्यूब थीटा हो जाएगा। फिर ये पूरा एलसीएम में है तो पूरा का पूरा चला जाएगा, एक बचा, एक का एक से गुणा एक ही होगा। और नीचे आपके पास क्या, टेन थीटा और टेन थीटा माइनस वन। ऊपर वाला फॉर्मूला बन चुका है हमारा a cube minus b cube का। तो a cube minus b cube क्या होगा, हमें पता है एल्जेब्रा में फॉर्मूला होता है a cube minus b cube बराबर a minus b a square plus a b plus b square. ये फॉर्मूला लगा देते हैं सीधा सीधा। तो a cube minus b cube, a minus b, a minus b, a square plus a b और प्लस बी स्क्वायर, एक का स्क्वायर एक ही होगा, जो नीचे है वो लिख लेते हैं। इतनी चीजें एग्जाम में लिखने की जरूरत नहीं है, जब आप क्वेश्चंस करेंगे तो प्रैक्टिस में ये आ जाएगा, ठीक है। बस आगे आपका थीटा की वैल्यू लेकर भी कर सकते हैं 45 डिग्री या इस तरीके से, लेकिन वो ज्यादा लेंदी हो जाएगा क्योंकि चारों ऑप्शन आपको चेक करने पड़ेंगे। ये भी आपको इतना दिख रहा होगा, लेकिन एग्जाम में ये मल्टीप्लाई आप करवा रहे हैं तो लिखेंगे नहीं, सीधा मल्टीप्लाई करवा कर लिखेंगे। फिर इसके बाद में सीधा यहाँ आगे, अब तो बचा ही नहीं, आंसर ही आ चुका है। Tan square theta upon tan theta, tan theta बचेगा, plus tan theta upon tan theta one बचेगा, one upon tan theta cot theta बचेगा। दे, देख लीजिए कहाँ है ये one plus tan theta plus cot theta, ये कहाँ दिख रहा है आपको, one plus tan theta plus cot theta, एक ही ऑप्शन दिख रहा है जो कि ऑप्शन है चौथा, और ये आपका बिल्कुल सही होगा। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर 33। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 34 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 34, देखिए the degree measure of one radian, एक रेडियन का माप क्या होगा ये हमें बताना है। तो देखिएगा जो कोण होता है, जो एंगल होता है, उसके दो यूनिट होती है, दो इकाइयां होती है, एक तो रेडियन और एक आपकी डिग्री। रेडियन मतलब पाई और डिग्री मतलब इस तरीके से। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो पाई रेडियन है वो आपके 180 डिग्री के क्या होगा, बराबर। तो इसका मतलब पाई रेडियन जब 180 डिग्री के बराबर है तो एक रेडियन किसके बराबर होगा, 180 डिग्री बटा पाई के। और पाई क्या होता है आपके 22 बटा सात, तो सात कहाँ चला गया, ऊपर। तो बस इस एक रेडियन की ही वैल्यू बतानी है क्या है, जो कि ये रही आपके सामने बताते हैं। अब ये जो वैल्यू लिखी हुई है ये केवल डिग्री में नहीं है, ये जो साइन है ये तो है डिग्री का, और ये जो साइन है ये है मिनट का, और ये जो साइन है ये है सेकंड का। जैसे अगर इसको मैं पढ़ना चाहूं तो कैसे पढ़ूंगा, इसको मैं पढ़ना चाहूं तो सत्तावन डिग्री इकसठ मिनट बाईस सेकंड, सत्तावन डिग्री इक्कीस मिनट सोलह सेकंड, सत्तावन डिग्री सोलह मिनट बाईस सेकंड, सत्तावन डिग्री बासठ मिनट सोलह सेकंड, इस तरह से पढ़ा जाए। ठीक है, तो अभी तो हमने रेडियन और डिग्री में रिलेशन देखा है, तो अब इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं। दो से गया, बिल्कुल गया, दो से गया, बिल्कुल गया, सात का नौ से तिरसठ, छह सौ तीस बटा ग्यारह ये डिग्री आ चुका है। लेकिन ऑप्शन देखो तो डिग्री के साथ मिनट और सेकंड भी लगे हुए हैं, तो 630 में ग्यारह का भाग देते हैं, फिर आगे क्या करना वो देख देखिएगा। सबसे पहले जाएगा कितना, पांच, कितना पचपन, ठीक है, कितना रह गया पांच और तीन आठ, अस्सी, तो फिर गया सात, कितना सेवेंटी सेवन, फिर कितना रह गया तीन, तो इसका मतलब सत्तावन बार तो पूरा पूरा चला गया। तो सत्तावन बार पूरा पूरा चला गया है तो सत्तावन डिग्री तो हो चुकी है, प्लस कितना बचा शेषफल तीन, और भाजक क्या था इसका इलेवन, तो तीन बटा ग्यारह डिग्री। तो सत्तावन सहित अगर इसको मैं लिखता तो कैसे लिखता, सत्तावन सहित तीन बटा ग्यारह, ये पूरा डिग्री में लिखता, ऐसे ही लिखता, fifty seven completed three by eleven degree लिखता। तो आपको पता है यहाँ बीच में कोई साइन नहीं है, तो ये जो मिक्स फ्रैक्शन है, मिश्र भिन्न है, ये प्लस का होता है। तो 57 डिग्री तो कंप्लीट है हमारे पास, थ्री बाई इलेवन डिग्री है। अब उस डिग्री को बदलना है किसमें, आप देख सकते हैं डिग्री के बाद में मिनट है फिर सेकंड है, तो डिग्री को बदलना है मिनट में तो गुणा करना पड़ेगा साठ से। अब यहाँ पर वो एक मिनट साठ सेकंड वो वाला हिसाब नहीं है, ठीक है, तो हमें साठ से गुणा करना है, तो इसका मल्टीप्लीकेशन करवा देते हैं हम किससे, साठ से। तो साठ से मल्टीप्लाई कराएंगे तो ये जो डिग्री का साइन है ये बदल जाएगा मिनट के साइन। चलिए फिर तो अब हम साठ से गुणा करवा देते हैं। तो ये जो डिग्री वाला साइन है, जब 60 से आप मल्टीप्लाई कराओगे तो ये डिग्री वाला साइन बदल गया किसमें, मिनट। ठीक है, तो ये कितना हो गया, साठ का तीन से एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में फिर से आप भाग दोगे।
किसका, नीचे जो है 11 का, तो आप देख सकते हो एक बार गया डेफिनेटली, कितना बचा 7, फिर कितनी 6 बार गया तो कितना 66, फिर कितना बच रहा है ये 4। तो आप देख सक रहे हो 16 पूरा पूरा जा रहा है, इसका मतलब 16 मिनट पूरे पूरे आएंगे। तो अब ये आगे बढ़ चुका है 57 डिग्री 16 मिनट तक। तो ऑप्शन में एक बार नजर घुमाएं तो 57 डिग्री तो सब जगह था, 16 मिनट सिर्फ एक ही ऑप्शन में, और जो कि ऑप्शन कौन सा है दूसरा। इसका मतलब अब इसको आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं। अगर आगे सॉल्व करेंगे तो जैसा कि हमने देखा यहाँ पर कि 180 में आपने 11 से डिवाइड किया तो ये गया कितनी बार, 16 बार पूरा पूरा। तो इसको क्या लिखता मैं, 16 सही चार बटा ग्यारह मिनट। फिर मिनट को सेकंड में चेंज करना होता तो 16 मिनट तो पूरे पूरे ले लिए हमने, फिर चार बटा ग्यारह मिनट को सेकंड में चेंज करना होता तो 60 से फिर से इसका गुणा करते तो 6 का 4 से 240, 240 में फिर से 11 का भाग देते और जो वैल्यू आती वो हमारी क्या हो जाती फिर, जैसे 240, 11 कितनी बार जा रहा है सबसे पहले दो बार, तो इसका मतलब 22 कितना ये दो जीरो, फिर कितनी बार जा रहा है एक बार, तो इसका मतलब 16 मिनट 21 पॉइंट कुछ मतलब 22 सेकंड हम मान लेते तो भी सेकंड ऑप्शन आ रहा। वो कब करते अगर 57 डिग्री 16 मिनट और भी कहीं होता, लेकिन 57 डिग्री 16 मिनट एक ही ऑप्शन में था तो हमने यही छोड़ दिया और मान लिया आगे वाला बिल्कुल सही है और वैसे भी अप्रोक्स वैल्यू, ठीक है। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं। तो हमने लिख लिया इसको 22 सेकंड, तो 57 डिग्री 16 मिनट 22 सेकंड हमारा आंसर, जो कि सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 35 के बारे में। क्या कह रहा है 35 देखिए, if sin theta plus cos theta is equals to root three cos 90 minus theta है तो tan theta का मान क्या होगा। चलिए निकाल लेते हैं। आपको कह रहा है कि sin theta plus cos theta बराबर root three cos 90 minus theta है, ठीक है। तो sin theta plus cos theta root three, सबसे पहले तो इसी को लिख लेते हैं। 90 है तो चेंज होगा, कॉस है तो साइन में चेंज होगा, 90 माइनस थीटा है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट में सभी के सभी पॉजिटिव होते हैं तो ये साइन थीटा पॉजिटिव आ गया। अब साइन थीटा वाली टर्म्स को अलग कर लेते हैं, ये साइन थीटा इधर आ गया और फिर साइन थीटा बाहर आ गया तो अंदर क्या रह गया root three, root three sine theta है तो साइन थीटा बाहर लिया तो रूट थ्री माइनस ये साइन थीटा उधर आया जो कि कॉमन आ गया तो ये वन, ठीक है। हमें क्या निकालना है टेन थीटा, तो टेन थीटा होता है साइन बटा कॉस, ये लीजिए साइन बटा कॉस, तो ये रूट थ्री माइनस वन इधर आ गया तो one upon root three minus one, sine बटा कॉस होता है टेन, तो ये लीजिए आंसर आ गया।
लेकिन ऑप्शन अगर हम देखें तो ऐसा ऑप्शन तो कहीं दिख ही नहीं रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं, इसको और सॉल्व किया गया है। कैसे, रूट थ्री माइनस वन है तो इसका कॉन्जुगेट जो रूट थ्री प्लस वन है उससे गुणा और भाग किया गया है, तो परिमेयकरण इसका रूट थ्री प्लस वन ये लीजिए, तो रूट थ्री प्लस वन का वन से मल्टीप्लीकेशन क्या होगा, रूट थ्री प्लस वन ही होगा, और नीचे a प्लस बी और a माइनस बी का गुणा a square minus b square, तो रूट थ्री का स्क्वायर थ्री माइनस बी मतलब एक का स्क्वायर एक, तो कितना हो गया ये finally root three plus one upon में कितना टू, ये बराबर है किसके, टेन थीटा के, जो कि मैं देख सकता हूं ऑप्शन मैच कर रहा है हमारा कौन सा, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। बात करते हैं नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की, जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है पार्ट नंबर सेकंड का और लास्ट क्वेश्चन है हमारे इस चैप्टर का भी। आपको दे रखा है cos theta plus sec theta बराबर कितना, रूट थ्री, ठीक है, यहां तक आपको पूछ रहा है cos cube theta plus sec cube theta क्या होगा। एक तरह से अगर देखें तो a प्लस बी देकर a cube plus b cube ही पूछ रहा है, तो डायरेक्ट फॉर्मूला हम लगा सकते हैं। तो हमने कर लिया दोनों तरफ क्यूब। अगर इसको a इसको b मानूं तो a प्लस बी देकर a cube plus b cube ही तो पूछा है, तो फॉर्मूला ही तो लगाया जा रहा है और क्या, तो सीधा क्यूब का फॉर्मूला लगा लेते हैं। तो हमें पता है कि a प्लस बी का होल क्यूब जो होता है क्या होता है, a cube plus b cube plus three a b और a प्लस बी, बस ये फॉर्मूला लगा लेते हैं। तो a क्यूब मतलब cos cube theta, b cube मतलब sec cube theta plus three a b और a plus b। Root three का क्यूब करना है तो रूट थ्री का स्क्वायर तो थ्री होता है, लेकिन क्यूब करने पर थ्री रूट थ्री आता है, ठीक है। अब देखिएगा जरा, ये तो निकालना है तो इसको तो छेड़ना ही नहीं, ये तो एज इट इज रहेगा, बिना लिखे भी अब आगे का आंसर हम देख सकते हैं। कॉस थीटा सेक थीटा है तो इसको मैं लिख सकता हूँ कॉस को वन अपॉन सेक, जैसा कि मैंने कहा ये लिखने की जरूरत नहीं है, बिना लिखे भी हम ये चीज समझ सकते थे। सेक से सेक गया, cos theta plus sec theta तो दे ही रखा है रूट तीन, ये लीजिए रूट तीन और बराबर में तीन रूट तीन आ चुका। वैल्यू तो आपको ये निकालनी है, तो थ्री का रूट थ्री से मल्टीप्लीकेशन थ्री रूट थ्री, उधर जाएगा तो थ्री रूट थ्री में से थ्री रूट थ्री लेस होगा तो जीरो बचेगा, तो आंसर आएगा जीरो। तो ये आ गया cos cube theta plus sec cube theta, three root three में से ये थ्री रूट थ्री उधर जाकर लेस हुआ तो बचा जीरो, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। तो ये था ऑप्शन नंबर सी, जो कि बिल्कुल सही है। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 36 जो कि हमारे इस पार्ट टू का लास्ट क्वेश्चन और हमारे इस trigonometry चैप्टर का भी लास्ट क्वेश्चन था। बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के, सॉरी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के बारे में। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.